अच्छ प्रेस्ट्राइब और प्रेस्ट बेल आइकन पर नाइफिकेशन नमस्कार दोस्तों आज मैं आपके सामने बहुत ही जरूरी बात करने आई हूं और वो बात है नौर्थ कोरिया के बाहरे हैं नौर्थ कोरिया के राष्ट्रपती किन जॉन कुन और साउथ कोरिया के राष्ट्रपती मून जे एन ने एक एदिहासिक रचना रची है वो रचना यह है कि उन्होंने शिखरवारता करके एक दूसरे से हाथ मिलाया और सालों की जो रंजिशी थी उनको मिटा डाला यह एतिहासिक लम्हा हम सबने देखा नौफ कोरिया साउथ कोरिया के लोगों ने देखा है बलकि पूरे विश्वन नहीं है नजारा देखा और यह जो एतिहासिक दोस्ती रही जो हुई वो किसके वज़े से रही तो आपको जानकर बहर भेरानी होगी कि यह व्यक्ति है सुहून की बज़े से उनकी पोशिशों की बज़े से यह दोस्ती पन भी और यह है नाशनल इंटेलिजन सर्विस के सरगना आचीव मुख्या सुहून जो की दशकों से चाहते थे कि नौट पोरिया और साथ पोरिया के बीच में दोस्ती पन पे और 18 साल पहले वो प्योंग गए थे और किंग जॉन टू जो है उनसे उन्होंने मुलाकात की थी और उन्होंने यह बात सामने रखी थी कि यह रंजिश अब मिचनी चाहिए पर उनकी बात को कोई तूल ना दिया गया और उनकी बात को नकार दिया गया और किसी पता पता था कि 18 साल बाद उनका बेटा किम जॉन्टू का बेटा किम सामने आएंगे और ये एतिहासिक लम्हा हम सब को देखने को मिलेगा हमें काता है कि ये कोरिया पहले एक मुल्क वा करता था और 1950 और 1952 के जो लड़ाई थी कोरियन वार हुई थी उसके बाद इन दोनों का बड़वारा हो गया था तो ये बात हम सब को बहुत अच्छी लगी कि एक व्यक्ति जिन्होंने दो दश्कों से इतनी महिनत की तो उनकी महिनत सफल हुई और हमे कैसे पता चला जब किम जॉन और मोन जे इन हाथ मिला रहे थे तब सु हुन पीछे खड़े होके दो रहे थी तब हमें ये बात पता चली पोरियाई प्राइड वीड अभी भी तत्नीकी तोर से जनकी स्तिधी में है और 1950-1953 की जो लड़ाई हुई थी उसको संधर्श विराम के द्वारा बंद किया गया था ना कि कोई संधी के द्वारा ये बात किसे से छिपी नहीं है कि नौट पोरिया पड़े जिनून के साथ परमानू बं और मिसाईलों क्या परिक्षिन करता है और इससे जो कि परोसी देश है जैसे साउथ कोरिया चाइना और वो ही क्यों बाकि सब देश अमेरिका और तूरा विश्व बड़ा ही चिंतित है कि इससे क्या इसका क्या नतीचा सामने आएगा और हमें पता ही है कि जब परमानू बं एक उसका परिक्षिन हुआ था तब हम सब दर गए थे और साथ में एक 6.3 मगनिटूट का अर्ट्वेक लिए नौट पोरिया में आया था विंगेली जो साइट है नौट पोरिया में वहां के पहाड़ों में इस अर्ट्विक की वज़े से दरार आ गए थी और सब में ये भैं स्थापित हो गया था कि अकर ये पहाड धस गए तो ये रेडियेशन सब जगी फैल सकते हैं और इसकी चलते कई देश बड़े भैदी देश इसलिए नौट पोरिया से अपनी व्यापारिक संब्ध है वो तोड़ चुके हैं और UN, United Nations ने भी काफी नौट पोरिया पे प्रतिभन लगाया हुआ है ये प्रमानु जो बब है उसकी चलते तो सब को डरा ही सकते हैं लेकिन अगर शांती के लिए कोई अग्रसर होता है तो वो कठिन बात होती है लेकिन हासिल की जा सकती है तो किम ने यह कर के भी खाया, अभी तो वो यही बोल रहे हैं कि जो निरस्तिकरन हैं, वो करेंगे वो foreign media और जितने जानकार लोग हैं हमके सामने, वो अपने sites जो भी sites हैं उसका निरस्तिकरन करेंगे और ये वो करना चाहते हैं Donald Trump से मिलने से पहले हम सबको पता ही है वो कि तीन-चार हफतों में वो President Mr. Donald Trump से मिलने वाले हैं तो उसके पहले वो ये काम करना चाहते हैं और इनने यही बात की जब वो बात करने बैठी हूंगे कि Trump भाई के साथ तब उनमें पता चल जाएगा कि वो कैसे व्यक्ति हैं वो ऐसे व्यक्ति नहीं है कि किसी भी देश पे हमला बोलते हैं परमानों वहों से या हत्यारों से अपने किम ने यह भी कहा कि अगर अमेरिका ऑफचारिक उपसे कोरियन जो युद्ध है उसको समाप्त कर देता है और यह वायदा करता है कि नौर्थ कोरिया पर हमला नहीं करेगा तब भी किम अपने हत्यार सारी सौप देंगे या नश्ट कर देंगे और किम यह भी खाँ कि जब एवरिका से नामने सामने बैच की बाते होगी और विश्वास पहाली कर पाए और आक्रा मगता जो संधी है अगर वो साइन होती है तो बिल्कुल किम आगे हूंगे, अग्रसर हूंगे अपने हत्यार डालने के लिए, अपने हत्यार क्याँ देने के लिए आपने आप अपक्रप्रीप में इस सारी बातों का विश्टेशन करने आपके सारी प्रसुत करना चाहिए हम सब को पता ही है कि Trump भाई को एक ट्रीट करना बड़ा पसंद बेहर पसंद है वह स्थार नेक्लिक्स करना है तो एक क्ट्रीट में उन्हें लिखा था कि यह जो भी शांतिवार्था और शिक्षय वार्था हो रही है ये उनकी वची से हो रही है जो कि ठीक भी है क्योंकि अमेरिका ने दवाब डाला चीन पर और फिर चीन ने दवाब डाला नौर्थ पोरिया पर तब जाके किम अग्रेसर वे शांती के लिए होने आगे हाथ बढ़ाया तो नौर्थ पोरिया फ्यूए नी बात मांता है चीन की की वे हम तब नी थी पत है कि वेरसाए की बात आती है अर्थिक समर्थन की बात आती स्यूवे, नौर्थ पोरिया चीन पर को खूद मेमघर करता है तो इसके चलते उन्होंने किम ने चाइना की बात मानी है। तो मैं चन्हाई से यही उजारिश करूने की जबाख शांती वार्ता करी ऐसी वार्ता लग कीजे जिससे शांती उभर के आए क्योंकि हमें पता है किम कभी भी तरखीन हो सकते हैं तो इसको शांती का रूप देखिए ऐसा करिए जिससे पूरे विश्यू में एक शांती का महौल स्थापित हो जाए और आप प्रिप्या हमारी जो बॉलीगोड भी है लगे रहो मुन्ना भाई उसको जरूर देखिए इसस बार में कहना चाहूंगी और यही मेरी आखती बात आज की होगी गुच बाई रंजू साइंस ओव बाई